सब्सक्राइब कीजिए Af study class channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा नौ की जो प्रश्नावली है आठ यानी चैप्टर नंबर आठ है, उसका नाम है चतुर्भुज। तो इसमें हम प्रमेय नंबर 8.1 को सरल करेंगे। तो देखिए प्रमेय नंबर 8.1 क्या है कि इसमें हमें दिया गया है किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकिरण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है। तो ये चीज हमें इसमें सिद्ध करनी है कि जो समांतर चतुर्भुज है उसके अंदर हम अगर विकिरण बना दे, एक विकिरण बना दे, तो उस विकिरण से जो त्रिभुज बनेंगे वो दोनों क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। तो ये चीज हमें सिद्ध करनी है। तो चलिए हम इसको सरल करते हैं। तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर हम एक बनाते हैं त्रिभुज, सॉरी समांतर चतुर्भुज। तो इस तरह से ये हमने बना लिया एक समांतर चतुर्भुज। चलिए इसका नाम लिख देते हैं ए बी सी और डी। ए बी सी डी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज। इसने लिखा है कि एक समांतर जो चतुर्भुज है उसका विकिरण, तो हम ए सी एक विकिरण बना देते हैं इसमें, ये ए सी हो गया एक विकिरण। तो ये जो विकिरण है इस विकिरण से दो त्रिभुज बन गए, एक ऊपर का और एक नीचे वाला, दो त्रिभुज बन गए। ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, ये हमें सिद्ध करना है, यानी इन दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम करना है। कौन सा त्रिभुज, ए बी सी और ए डी सी, इनको हमें सर्वांगसम सिद्ध करना है। तो हम कैसे करेंगे, तो देखिए ये हमारे पास में क्या है, एक समांतर चतुर्भुज। और समांतर चतुर्भुज जो होता है उसमें सामने आमने सामने यानी सम्मुख भुजाएं होती है वो बराबर होती है। तो ये भुजा है वो इसके बराबर हो जाएगी, ये भुजा इसके बराबर हो जाएगी और बीच वाली उभयनिष्ठ हो गई। तो यानी हम कह सकते हैं कि भुजा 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 नियम से, साइड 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 नियम से ये दोनों जो त्रिभुज है वो क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे। तो हमें तो यही चीज सिद्ध करनी है इसमें। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, हमें दिया गया, क्या दिया गया है, हमें दिया है कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है और हमें सिद्ध करना है, वो हम यहां पर लिख लेते हैं कि एक नीचे वाला त्रिभुज हो गया त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज ए डी सी के, ए डी सी, इनको सर्वांगसम करना है। तो इसकी उपपत्ति में देखिए, उपपत्ति में हम क्या करेंगे कि एक तो त्रिभुज लेंगे नीचे वाला त्रिभुज ए बी सी व दूसरा त्रिभुज ऊपर वाला ए डी सी में, दोनों त्रिभुज में देखिए अब ये जो भुजा है, ये भुजा वो इसके बराबर होगी क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा है। तो हम लिख सकते हैं ए बी भुजा सी डी के बराबर है। तो हम लिख सकते हैं ए बी बराबर सी डी। कारण लिखेंगे कि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा है इसलिए बराबर है। अगर ये दोनों भुजाएं बराबर है तो ये जो भुजा है वो इसके बराबर होगी, यानी कि BC बराबर होगी AD के। तो हम लिख देंगे कि BC बराबर AD। ये भी क्या है, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा है। तो ये कारण आपको यहां पर लिखना है। चलिए, बीच वाली AC है वो उभयनिष्ठ है, दोनों में काम में आ रही है, तो AC बराबर AC लिख सकते हैं हम। तो AC बराबर AC, ये क्या हो गई, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ भुजा। तो हमने यहां पर देखिए साइड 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 यानी भुजा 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 नियम से दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम हो गए। तो हम लिख सकते हैं कि एस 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 नियम से, नियम से यानी भुजा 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 नियम से त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज ए डी सी में। ए डी, ए बी सी और ए डी सी क्या हो गए, सर्वांगसम हो गए। तो ये चीज हमें इसमें सिद्ध करनी थी। तो ये हो गई प्रमेय नंबर 8.1। चलिए इसके बाद में शुरू करते हैं हम प्रमेय नंबर 8.2। अब देखिए प्रमेय नंबर 8.2 है, इसमें हमें दिया गया है कि एक समांतर चतुर्भुज में, ये क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। आप जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज में आमने सामने एक भुजाएं समांतर और बराबर होती है, तो ए बी ऊपर वाली के बराबर है और ए डी इसके बराबर है। लेकिन आगे क्या है कि सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, यानी ये चीज तो हमें सिद्ध करनी है कि सम्मुख भुजाएं आमने सामने एक भुजाओं को हमें बराबर सिद्ध करना है। तो इनको तो हम लिख नहीं सकते, यानी कि हमें इसको सिद्ध करना है। तो सिद्ध करने के लिए हम ये नहीं लिख सकते कि ये ए बी भुजा इसके बराबर है, ये भुजा, क्योंकि ये चीज तो हमें सिद्ध करनी है। तो जो चीज सिद्ध करनी है उसको छोड़ के बाकी हम कोई भी इसमें गुण है वो यूज कर सकते हैं। तो देखिए अब हमें ये समांतर चतुर्भुज दिया गया है, तो इसकी आमने सामने वाली भुजा है, इनको बराबर करना है। तो हम क्या करेंगे, एक इसमें विकीर्ण कर लेंगे। अब विकीर्ण क्या है, आपको पता है कि समांतर चतुर्भुज का जो विकीर्ण होता है वो जो समांतर चतुर्भुज है इसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है। तो ये हमारे पास में ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, तो हम लिख लेंगे कि हमें दिया है कि ए बी सी डी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है। हमें क्या सिद्ध करना है, हमें सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, यानी समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती है। तो ए बी को इसके बराबर करना है और ए डी बी सी के बराबर। तो हम क्या लिखेंगे कि हमें सिद्ध करना है कि ए बी बराबर है सी डी, ए बी बराबर सी डी और बी सी बराबर ए डी, बी सी बराबर ए डी, ये हमें सिद्ध करना है। तो चलिए इसकी उत्पत्ति की बात करें तो इसमें हम दो त्रिभुज काम में लेंगे।
एक तो नीचे वाला त्रिभुज, एक ऊपर वाला। तो हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी व दूसरा त्रिभुज ऊपर वाला हो जाएगा A D C, A D C में। अब दोनों त्रिभुज में हम क्या कर सकते हैं, दोनों को अगर सर्वांगसम कर देंगे तो ये भुजाएं आपस में यानी सामने वाली भुजाएं क्या है, बराबर हो जाएगी। इनको सर्वांगसम कैसे करेंगे, तो हम भुजा तो काम में ले नहीं सकते क्योंकि इनको तो बराबर ही करना है। तो हम क्या करेंगे इसमें, अब ये जो एसी विकीर्ण है ये क्या, देखिए समांतर चतुर्भुज में आमने सामने भुजाएं समांतर है और एसी क्या है, एक तिर्यक रेखा मान सकते हैं इसको कि ये एक तिर्यक रेखा है। तो ये भुजाएं समांतर है और एसी एक तिर्यक रेखा है, तो यहाँ पर एकांतर कोण बनता है। यानी कि अगर बात करें यहां पर ये कोण एक नंबर किसके बराबर होगा, यहां पर दो नंबर के। अब देखिए ये जेड की आकृति बन रही है इस तरह से, जेड की आकृति में एकांतर कोण बराबर होते हैं। कब होते हैं, जब रेखाएं समांतर होती है। तो यानी कोण नंबर एक नीचे वाले त्रिभुज में एक नंबर, ऊपर वाले त्रिभुज का दो नंबर बराबर है। चलिए उसके बाद में ये और ये बीसी और एडी ये भी क्या है, समांतर है। तो ये दोनों समांतर है, तो यहां पर कोण नंबर तीन और ये कोण नंबर चार बराबर होगा। तो देखिए एक नंबर दो नंबर के बराबर, तीन और चार बराबर है और बीच वाली एसी है वो उभयनिष्ठ है जो दोनों त्रिभुज में काम में आ रही है। तो इस तरह से हम दोनों त्रिभुज को क्या करेंगे, सर्वांगसम कर सकते हैं। तो चलिए ये दो त्रिभुज लिए, इसके अंदर हम क्या लिखेंगे कि कोण नंबर एक दो के बराबर है, कोण नंबर एक बराबर कोण नंबर दो, कारण देंगे एकांतर कोण, एकांतर कोण, क्योंकि रेखाएं समांतर है तो इनमें एकांतर कोण बनते हैं। एकांतर कोण है, कोण नंबर तीन और चार भी बराबर है, कोण नंबर तीन बराबर कोण नंबर चार, ये भी कारण इसका क्या लिखेंगे कि एकांतर कोण है। ये भी क्या है, तीन नंबर और चार, क्योंकि ये दोनों समांतर है। तो ये क्या होगा, जेड की आकृति में एकांतर कोण, तीन नंबर और चार नंबर बराबर होंगे। चलिए बीच वाली जो एसी भुजा है वो दोनों त्रिभुज के काम में आ रही है, तो हम उभयनिष्ठ हो गई, एसी बराबर एसी, ये क्या हो गई, कॉमन उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ भुजा। यानी ये कहने का मतलब यही है कि हम दोनों त्रिभुज को अगर सर्वांगसम कर देते हैं तो इनके जो भुजाएं हैं वो बराबर हो जाएगी। तो यहां पर देखिए हमने क्या लगाया, side ang sorry angle side angle, या आप कह सकते हैं कि ए ए एस, कोण कोण भुजा नियम से दोनों जो त्रिभुज है वो क्या हो गए, सर्वांगसम, यानी दो इसमें कोण है, एक इसमें भुजा है। तो तीन चीजें हमने बराबर कर दी, तो ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए। तो हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज ए डी सी के। अब सर्वांगसम जो त्रिभुज होते हैं उनके संगत भाग क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो हम लिख सकते हैं कि नीचे वाले त्रिभुज की ए बी नीचे वाले त्रिभुज में ए बी ऊपर वाले में सी डी क्या होगी, बराबर होगी। और नीचे वाले की बी सी ऊपर वाले त्रिभुज में ए डी ये भी बराबर होगी, बी सी बराबर ए डी। इसका कारण दोनों का एक ही लिख सकते हैं आप कि सर्वांग सम त्रिभुजों के संगत भाग है, संगत भाग, ये इसका कारण लिख सकते हैं। तो इस तरह से हम ये जो सामने सामने सम्मुख भुजाएं हैं इनको बराबर सिद्ध कर सकते हैं। तो ये हो गया इसके प्रमेय नंबर 8.2। तो इस वीडियो में आपको प्रमेय नंबर 8.1 और 8.2 दो ही प्रमेय बताऊंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो आशा करता हूँ ये प्रमेय है आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाना। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।